इस वीडियो में हम लोग क्लास सेवन हिंदी का original paper देखने वाले हैं सॉल्यूशन के साथ। जैसा कि पता है आपको हिंदी का एग्जाम होने वाला है कल, यानी इक्कीस सितंबर को। तो बहुत सारे कमेंट कर रहे थे कि original paper लाया जाए लाया जाए, तो इस प्रकार से आपके रिक्वेस्ट पे original paper लेके हाजिर है। जैसा कि देख सकते हैं कि ये हिंदी का पेपर है, क्लास सेवन है, तो आपको सॉल्व करने के लिए दिए जाएंगे दो घंटे और टोटल मार्क्स रहेगा पचास। आगे देखिए, पहला, पठित पाठ के आधार पर निम्नलिखित कथनों में सही या गलत का निशान लगाइए। ये पाँच नंबर का है, ठीक है। एक सही कीजिएगा तो एक नंबर और पांचों सही कीजिएगा तो पाँच नंबर। पहला है, साइकिल की सवारी एक व्यंग कथा है, तो ये सही है। सहस्त्रों का अर्थ सौ होता है, तो ये गलत है। सहस्त्र का अर्थ है ना हजार होता है। अब से कमेंट बताइएगा कि सही बोल रहे कि नहीं। ए पी जे अब्दुल कलाम का जन्म तमिलनाडु में हुआ था, तो ये सही है। मैदान मार लेना मुहावरे का अर्थ सफल होना है, तो ये सही है। मैदान मार लेना यानी सफल होना। वीर कुंवर सिंह का जन्म जमशेदपुर में, जमशेदपुर गांव में हुआ था, तो ये गलत है, ठीक है। आगे देखिए टू, दिए गए शब्दों को उपयुक्त स्थान पर भरिए, तो पांच को है, पांचों में भरना है। राणा डैश का रहने वाला था, तो चित्तौड़ का रहने वाला था, तो पहला हो गया। बूंदी का डैश किला बनाया जाने लगा, ठीक है, उस पर नकली फतेह पाने के लिए और राजा का प्रतिज्ञा पूरा हो जाए, तो बूंदी का डैश किला बनाया जाने लगा, तो नकली किला बनाया जाने लगा। कुछ हारा राजपूत राणा के सेना में डैश थे, तो क्या थे, सैनिक थे। डैश ने सुझाव दिया कि बूंदी का एक नकली किला बनाया जाए, तो मंत्री ने सुझाव दिया। अरे बूंदी बच गया, तो यहाँ पर क्या कीजिए, यहाँ पर भर दीजिए, वीर वीर कुंभा बूंदी का सपूत था, ठीक है। ये रियासत भरना नहीं, यहाँ पर तो ऑप्शन नहीं ना दिया हुआ। आगे है, ये तो हो गया कंप्लीट। अब आगे देखिएगा थ्री, कविता की पंक्तियों का सही से मिलान कीजिए। तो देखिए मानव बनो, मानव बनो क्या एक कविता है, दानी पेड़ एक कहानी है, कविता के दो एक पद्य है, बचपन के दिन ये संस्मरण है। संस्मरण मतलब ये घटना हो चुका है और उस, उसी के बारे में लिख रहे हैं, ठीक है, असली में हुआ तो वो संस्मरण हो गया, याद है। वीर कुंवर सिंह क्या एक जीवनी है, जीवनी जिसको बायोग्राफी बोलते हैं। तो ये तो हो गया ख़त्म। आगे है फोर, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। फोर है विपरीतार्थक शब्द लिखिए। तो धर्म का क्या होता है, धर्म, सत्य का असत्य, विपरीतार्थक मतलब क्या, उल्टा शब्द, सहिष्णु का असहिष्णु, ठीक है। तो यहाँ पर बस है ना, यहाँ पर बस अ लगा दीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ठीक है। ये सही नहीं लिखा हुआ तो खाली सहिष्णु यहाँ लिखिएगा और आगे अ लगा दीजिएगा। इच्छा का अनिच्छा हो जाएगा और संपन्न का विपन्न हो जाए हो जाएगा, ठीक है। संपन्न का विपन्न, विपन्न यानी क्या, गरीब है वो। नेक्स्ट है फाइव, दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए, ठीक है, दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। गली, तो लिखिएगा मेरे गली में एक मंदिर है, या लिखिएगा मेरे गली में एक मस्जिद है, इस तरह से कुछ भी। पाठशाला, तो हम सब पाठशाला पढ़ने जाते हैं। शिक्षक, तो शिक्षक से वाक्य बनाएंगे, शिक्षक हमें पढ़ाते हैं। इच्छा, सीता ने आम खाने की इच्छा जाहिर की। तीव्र, पवन की गति तीव्र है, तीव्र यानी क्या होता है, तेज होता है, समझे, तेज। सिक्स देखिए, दिए गए प्रश्नों का उत्तर एक से दो वाक्यों में दीजिए, ठीक है, ज़्यादा में देना ही नहीं है, समझे। तो आ, इस तरह से कितना है सवाल, इस तरह से कितना सवाल है, हाँ पाँच को सवाल है, ठीक है। तो एक सवाल सही कीजिएगा तो तीन नंबर मिलेगा, यहाँ लिखा हुआ है ना, और पांचों सही सवाल दीजिएगा सही जवाब तो पंद्रह नंबर। तो पहला है क, वीर कुंवर सिंह जी, वीर कुंवर सिंह की माता जी का नाम क्या था? तो क्या था, पंचरत्न कुंवर था, पंचरत्न कुंवर। नेक्स्ट है नचिकेता कौन था? तो नचिकेता महर्षि वाजश्रवा का पुत्र था, ठीक है। और यहाँ पर खाली पंचरत्न कुंवर मत लिख दीजिएगा, खाली यहाँ पर है ना क्या कीजिएगा, पंचरत्न कुंवर लिख दीजिएगा, तो क्या हो जाएगा उत्तर, वीर कुंवर सिंह की माता जी का नाम पंचरत्न कुंवर था, और फुल स्टॉप दे देना है। ग एपीजे अब्दुल कलाम के बचपन में कितने मित्र थे, उनके नाम लिखिए। तो कितने मित्र थे, तीन मित्र थे, तो उत्तर लिखेंगे एपीजे अब्दुल कलाम के बचपन में तीन मित्र थे, रामानंद शास्त्री, अरविंद, ठीक है, और शिव प्रकाशन, इनका उनका है ना बेस्ट फ्रेंड थे, बेस्ट फ्रेंड। घ है पुष्प की वनमाली से क्या अभिलाषा है, ठीक है, अभिलाषा यानी इच्छा, विश। तो उत्तर लिखेंगे पुष्प की अभिलाषा यह है कि उसे मातृभूमि के प्राणोत्सर्ग करने वालों के पथ पर ही उसे डाला जाए, यानी जो मातृभूमि के लिए, जो भारत माता के लिए जो अपनी प्राणों की आहुति दे देता है, जैसे सैनिक लोग, तो उन्हीं के पथ पर उसे डाला जाए, यही पुष्प की वनमाली से अभिलाषा है, इच्छा है। अंगा देखिए, मुझे पैसों की ज़रूरत है, इस वाक्य को भूतकाल में लिखिए, है की जगह थी लिख देंगे और क्या हो गया, तो मुझे पैसों की ज़रूरत थी, तो भूतकाल यानी बीता हुआ समय, ठीक है। आगे देखिए, आगे है नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर पचास से सौ शब्दों में दीजिए। ये दस नंबर का है, ठीक है, पचास से सौ, यहाँ पर अथवा लिखा हुआ था, दोनों में से कोई एक लिखना है। तो पहला, बूंदी का नकली किला क्यों बनाया गया, ठीक है, और ये निम्नलिखित पंक्तियों के भावार्थ स्पष्ट कीजिए, ठीक है। चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पे चढ़ू भाग्य पर इठलाऊं। तो आपको जो आसान लगता है वो आप लिखिएगा। यहाँ पर तो ये हमको आसान लग रहा है, बूंदी का नकली किला क्यों बनाया गया, ठीक है। इसका क्वेश्चन आंसर भी, भी हम बनाया है वीडियो, तो अगर आप वीडियो देखें तो आपको पता ही होगा। तो उत्तर लिखेंगे, बूंदी से पराजित होकर राजा गुस्सा में आकर जल्दीबाजी में प्रतिज्ञा कर ली प्रतिज्ञा कर ली कि जब तक बूंदी को जीतेंगे नहीं तब तक मुख में एक बूंद पानी तक नहीं लेंगे। ठीक है ना, प्रतिज्ञा ले लेकिन एक खाना तो दूर, हम एक बूंद पानी भी नहीं पियेंगे। लेकिन राजा के लिए यह आसान नहीं था। प्रतिज्ञा तो ले लिए बिना सोचे समझे, लेकिन बूंदी पे विजय पाना है ना बहुत मुश्किल था। उसके लिए पूरा स्ट्रैटेजी बनाना पड़ेगा ना, समझे, तो टाइम लगेगा। उतने दिन राजा खाना नहीं खाएंगे तो उनका मृत्यु ही हो जाएगा। तो लेकिन परंतु प्रतिज्ञा पूरी होना शीघ्र अनिवार्य था। प्रतिज्ञा पूरी हो गई तभी ना वो खाना वाना खाएंगे, पानी पियेंगे। तो इसलिए लिखेंगे अतः प्रतिज्ञा पूरी करवाने के लिए नकली बूंदी का किला बनाया गया और उसको फिर विजय प्राप्त करने के लिए, ठीक है ना, और फिर उनका प्रतिज्ञा पूरा हो जाएगा तो फिर खाना पीना चालू हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से पूरा original paper का पूरा सॉल्यूशन समाप्त होता है। Thanks for watching, all the best for your exam.